जापान और भारत की मैत्री का प्रतीक काशी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में जापान निर्मित द महाभारत फिल्म की स्क्रीनिंग की गई, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री मन की बात कार्यक्रम में कर चुके हैं। इसको देखने काशी वासी पहुंचे।
वहाँ किस तरह से वहाँ की जनता के सामने वहाँ के कलाकार महाभारत के विभिन्न प्रसंगों को किस तरह से प्रस्तुत करते हैं, मैं समझता हूँ कि उसका एक प्रेजेंटेशन यहाँ था। और निश्चित तौर पर आप समझ सकते हैं कि भाषा की थोड़ी परेशानी है, लेकिन बहुत आसानी से इतना बढ़िया प्रदर्शन वहाँ के कलाकारों ने किया है और इतनी अच्छी एक्टिंग की है कि उनके उनके कला के माध्यम से हमें पात्रों को पहचानने में कहीं कोई दुविधा नहीं हो रही, कहीं कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो सब मिला जुला कर ये संस्कृतियों का आदान प्रदान है, परंपराओं परंपराओं का आदान प्रदान है, तो ये एक अच्छी बात है। इससे दो देश करीब आ रहे हैं।
Very interesting, of course, to work with artists from all over Asia. So we worked with artists from Indonesia, Malaysia, Thailand, and Japan, and also Okinawa, which is a south island of Japan. So everybody came together in Tokyo last summer to make this film, that, yeah, the Mahabharata, for the theater stage. And we filmed with many cameras. So that was a very interesting experience to work with different artists. Everybody has different expressions, different interpretation of Mahabharata. For me, I had to study a lot, <laughs> and I'm still learning.
जो गंगा हमसे कहती है और जो हमारे प्रधानमंत्री का संदेश भी है जापानी से मैत्री का। कैमरा पर्सन डॉक्टर अजय वर्मा के साथ doctor Harkesh Bahadur Singh Gautam, Rudraksh convention centre, DD news, Varanasi.